हेलो फ्रेंड्स वैल्कम तू माइ चैनल तो फ्रेंड्स आज में लेकर आए हो एक टेस्टी सी मिठाई की रेसिपी इससे बनाना बहुत असान है इसके लिए ना ही मावा चाहिए ना ही चीनी ना ही गी की जुट पड़ेगी और ना ही हमें गैंस जलाना पड़ेगा तो ये ब इसके लिए हमें ज्यादा ना कोई जंजट करना पड़ेगा और बनने में बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी तो इसके लिए हमें चाहिए कुछ बिस्किट, बिस्किट हम मिठे, कोई भी बिस्किट ले सकते हैं, मैरीगोड ले सकते हैं, पालेजी ले सकते है कोई और भी बिस्केट ले सकते हैं तो फिर इसे मैंने सब पैकिट को खोल कर मिक्सी में पीस लिए हैं फाइन पाउडर बना लेना इससे इसमें बस मोटे पीसिस नहीं रहने चाहिए तो इसमें हम एड़ करेंगे आधी कटोरी यानि आधी बाउल पीसी वी चीनी अगर मैरीगोल्ड बिस्केट ले हैं तो चीनी की जुरूट नहीं पड़ेगी तो इसमें हमने बड़ा चमच मिल्क पाउडर एड़ किया है इसे दूद डालेंगे इसके अँदर और फिर इसका एक डू बनाएंगे अ हाथों से मिक्स करते हुए एक डू बना लेंगे और डू हमें नहीं तो टाइट रखना है नहीं जृब रखना है मेडियाम ताइब का ड्all ट्यार कर लेंगे तो हमारा renty हो रहा है और ड्all ready होनने के बाद में हम इसमें अगर ड्all क्लिद चिपके तो थोड़ासा गी लगा सकते हैं तो यह 오視 में तifi हम गी क्लेगों केलिक तो टाइब कि उसे ग्रीज कर लेंगे और फिर इसमें ब्रक्राइब प्राइब कर सकते जानिश हम प्रुटि प्रुटि से भी अर्डिय काबुरा यानि कोकोनट पाउडर से भी कर सकते यहां फिर कुछ ड्राइफ रूट से भी से गार्निश कर सकते हैं तो फ्रेंड्स हमने गार्निश कर लिया है और दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है और खाने में बहुत ही टेस्टी है तो अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगे तो आप राई जुरूर करिएगा त तो फ्रेंड्स इसे हम थोड़ा थोड़ा दबा लेंगे और दबाने से यह प्रैस करने से इसके साथ चिपक जाएंगे और देखने में और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी और बच्छों को तो यह बहुत ही पसंद आने वाली है तो इसे मैंने लेवल अप कर लिया कर लेंगे और फिर इसके磨ट कर लेंगे और देखने कर लेंगे और शुचंटे हैं प्लेट में निकाल लेंगे और करने के लिए हमारी डिस हमारी ठाइब है तो खाने में बहुत ही लगेगी और बनने में तो बहुत ही आसान है इसके लिए हमें ना ही गैंस जलाने पड़ेगी ना ही चीनी के जरूप पड़ेगी तो फ्रेंस एक मैंने कट करके दिखा दिया है यह दिखने में बहुत ही और खाने में बहुत सोफ्ट है और जल्दी बनने वाली एक तेस्टी सी रेसिप दो रॉप्रेंस रेसिपी कैसी लगी तो क्मैंट करके बतायं के ज़रूर और वीडियो को लाइक करियेगा शेयर करियेगा और क्मैंट करियेगा तो फ्रैंट मिलते हैं और मजदार सी रेसिपी के साथ टेख कियर बाइप लुझ ठैक्स और वोचिंग